हेलो दोस्तों आप सबका मेरी चानल वास कोकिंग में स्वागते हो और आज मैं बनाने वाली हूँ बहुत इंस्टांट और बचों का फेवरेट स्टॉबरी मिल्क शेग तो चलिए ये रेसिपी बनाना शुरू करते हैं ये रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे एक मिक्सिंग जार आपको यहाँ पे बड़ा वाला मिक्सिंग जार का इस्तिमाल करना पड़ेगा और फिर मैंने यहाँ पे लिए हैं पाच स्टॉबरी आप यहाँ पे पाच से छे स्टॉबरी का इस्तिमाल कर सकते हो इस तो इने हम mixing jar के अंदर डालेंगे और फिर हम इसमें डालेंगे शक्कर तो मैंने यहाँ पे तीन चम्मा शक्कर डाली है आप यहाँ पे शक्कर के जगा हानी का भी इस्तमाल कर सकते हो या फिर आप इसमें condensed milk भी डाल सकते हो शक्कर आप आपके स्वादानुसार डाल सकते हो शक्कर डालने के बाद हम इसमें डालेंगे बरफ तो मैंने यहाँ पे दो आइस क्यूब का इस्तमाल किया है पहले मैं इन सारी चीजों को ग्राइंड कर लूँगी और फिर मैं इसके अंदर डालूँगी दूद मैंने यह इसलिए किया है ताकि यह जो सॉलिड चीज़े है वो अच्छे से और फाइनली ग्राइंड हो तो आप देख सकते हो यह बहुत अच्छे से ग्राइंड हो चुके है अगर आपने इसे दूद के साइद ग्राइंड किया तो जो बरफ है और जो स््टॉबेरी है वो अच्छे से ग्राइंड नहीं होगी और फिर हम इसमें डालेंगे दूद तो मैंने यहाँ पे पूरा गलास भरके दूद का इस्तमाल नहीं किया है इस दूद को हम डालेंगे स्टॉबेरी जूस के अंदर यहाँ पे मैंने थंडे दूद का इस्तमाल किया है और फिर हम इसमें डालेंगे सबकी फेवरिट आइस्क्रीम आइस्क्रीम ओप्शनल है लेकिन आइस्क्रीम डालने की वज़े से इसे बहुती क्रीमी टेक्शर मिलता है तो मैंने यहाँ पे यहाँ पे जनीला आईस्क्रीम का इस्तमाल किया है आप यहाँ पे स्टॉबरी आईस्क्रीम का भी استमाल कर सकते हो आईस्क्रीम डालने के बाद हम फिर से इसे अच्छे से ग्रैंद कर लेंगे ताकि यह perfect milkshake जैसी बने smooth, creamy और बहुत ही yummy मैंने इसे हाडली एक मेट के लिए अच्छे से मिक्स कर लिया है तो आप देख सकते हो कि इसके ऊपर बहुत ही जाव और बहुत ही ठीक ऐसा फोम आया है अब हम लेंगे एक सर्विंग ग्लास और इसके ऊपर में लगाऊंगे इस तरह से स्ट्राबरी मैं यह सिर्फ अप देख सकते हो इसे बहुत अच्छा color मिला है और बहुत अच्छा texture मिला है इसे और भी attractive बनाने के लिए हम इसके ऊपर डालेंगे थोड़े से strawberry के तुकडे तो आप देख सकते हो यह कितना yummy और delicious लग रहा है तो लीजे आपका जट-पट और instant strawberry milkshake रेडिए आपको मेरी रेसिपी कैसे लगे आप प्लीज मुझे कमेंट करके ज़रूर बताईए और ऐसे ही मज़दार और इंटरस्टिंग रेसिपीज के लिए आप मेरी चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले